बहुत ही शानदार नजारा यार और यह देखो यहां के नजारे वो लुक आट इस व्यू माई डियर यह है भाई गूलर बोज डैम और यह हमारी लोकेशन में तीसरा डैम है अब हम लोग पहुच चुके हैं हरी पूरा हट सैंप बाजपूर के पास यह दिखा इन अब ही मैं बैराज पर चल रहा हूं और लोकेशन जो है यार एक नमबर है अभी मैं आप लोगों को जहां का व्यू चेक आट कराता हूं और देखना आप क्या नजारे यहां यहां पर वहां पर बोट्ञी चेक रहाएंगे और यह पूरा इरिया वोटिंगा है यह पुरा इरी जो एक पानी को बंद किया हुआ है यह जब रेंए 14 देख पा रहे हो तो नीचे ।ो नीचे बह utility insgame ispad और चान Cake आठूंस यहां पर लोग चिल आउट करी है जहां आप लोग जहां पर लोग जो है अपनी फैमिली के साथ में ते बहुत ही खुबसूरत और बढ़िया लोकेशन है यह कुछ रास्ता है जहां से अभी हम आये हैं तो यहां से व्यू चेक आउट करो यह बोट्स हैं बहुत ही आसम नजारा है याजिया के यहां फरे लिव 2017 कि यहां थे लिवाली है छोस्ता बहुत हथा ठीक्स, क्याया है थे इस्टा अंड़ आसब गया हिए लिवाच ट कटीश्य ब bevorटिया गया है थे यहां कि शेल्लों देख एक पर कमीः और नहीं यह यह रहां हुँ तया अपर बाटि लेवल्याद लोकेशन पढ़ती है मैं लोकेशन टैग कर दूँगा आप लोगों को आगे चलते हैं तो अभी मैं और शारूख जा रहे हैं बोटिंग करने के लिए और बोटिंग में आप लोगों को कुछ आउसम आउसम व्यू दिखाएंगे और यह जो रास्ता जा रहा है सीधा यह बोटिंग के जरा आपको शॉर्ट चेक आउट कराते हैं अभी हम पहुँच चुके अब बोटिंग वाली लोकेशन पर और बोटिंग जो है मेरे पीछे हैं और अभी हम बोट का वेट कर रहे हैं मैं और शारूख जो है बोटिंग करने के लिए पीछे लेक में जाएंगे आपको जो है खतरनाग वाले विव चेक आउट कराएंगे फिर तुम लोग बतारा कि कैसा है का नजारा तो यहां का बोटिंग वाला स्पेस है यहां पर सारी बोट्स लगी हैं कुछ बोट्स अभी गई है और यहां से जाकर हम लोग बोटिंग करते हैं और बाकी कुछ इं यहां से हमारा टिकेट काउंटर है अभी चलते हैं जड़ा देखते हैं कितने कि टिकेट्स है यार वो जो सिंगल डाइब की बोट्स होती है आभी नीचे दिखाऊंगा आपको जाके वो यह लोगोने बंद किया हुआ है हमारा बड़ा मन जाने का यहां सारे बोर्ट्स के चा टाइमिंग और एक्टिविटीज है यहां परफॉर्म करते हैं कौन से वाला लेंगे हम उसी का लेंगे हैं उसके कुछ अला गया छोटी वाली नहीं है नहीं है लेक्जरी बोले जो अभी गई हैं तो यार हम लोगों ने भी बड़ी वाली बोट लिए वह अभी राउंड पर गरीव है और जल्दी से आएगी एक बोट सामने से आ रही हैं यहां पर लाइफ जैकेट्स वगेरा दी गई है तो इन लाइफ ज वाली बोट इन्हों ने अलावनी की वह हैं और इसके साथ सबसे इची बोट है वह वह एक तरीके से मोटर बाइक वाली है उसका थ्रिल एक अलगी लेवल पर रहे हैं तो यार अभी हम लोग आ चुके हैं डैक पर और यह हमारी बोट भाई कोई बात नियारा बैट जास कर बड़ी मुश्किल्स है इन को मनाया अब तुम कैंसल मत करो यह बंदा कली करके गया राइड कली तो राइड करके गया यार चलो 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 बैटें भाई बैटो शारुक हराम से उपस तो राइड गाईज वी आर रेडी तो फ्लाइड यह कुछ ऐसा व्यू है यह दो लोग भाई लोग भी हमें मिल गए हैर भी है शारुक कैसा लग रहा है बाई लोगो बढ़िया वाई हावा बट बढ़िया आ रही है सबसे बढ़िया बात यह है और लड़ लड़ा क लोग बढ़िया वाव यार खुब्सूरत संसेट होता हुआ और यह लूग बिलकुल चेंज हो गया है डैम का वहां से नजारा कुछ अलगता और यहां से व्यू कुछ और ही है वहाद ही शानदार नजारा यार आसम तो तो तुम लोग बताना यार यह बांटरीज है इन ब कावल करके आये थे अभी और कावी आगे पहुच चुके हैं हम आजाओ डल लग रहा है है ओके एक बोट मुझे आके वहां भी दिखाई दे रही हो बिल्कुल पैनल में जा रही है हमारे यह है असली मजा और यह है असली एडवेंचर भाई अपने पास में बिल्कुल पानी को टेच करता हुआ रहा है और बोट जो है विल्कुल उपर नीचे लहर उपर उपर नीचे होती वी जबर्दस मजा दे रही है हूँ हूँ पानी का लेवल बहुत ही शांदार लहरे देख पा रहे होंगे कितनी बढ़िया लग रही है और वो डैम की जो है दिवारे और सामने बहुत एक खुबसूरत संसेट होता हुआ और वियू देखो यार कितना लाजबाब है बिल्कुल एक नंबर फाइनली हम लोग बीच पर पहुच चुके हैं वहां है हमारा बीच जहां से हमने स्टार्टिंग करी थी और यह कुछ इस तरीके का वियू आ रहा है हांसे और संसेट बहुत ही बढ़िया और यह भाई फोटो क्लिक कर रहा है मज़ेदार अपनी इंस्टाग्राम पर अपल चाहिए थोड़ा से टर्ण मारेगा वाओ यार वहां बैराज है जहां भी मैंने व्लॉग में आप लोगों को दिखाया था वो बैराज के गेट से महां पर और वहां दूर दूर तक हमें पानी पानी दिखाई देगा ओसम यार यह वह यह उत्राखन की ब्यूटी एक्स्प यार खदर नाक पूरा एक सर्कल में मारता हुआ फिर लेके जाएगा बंदा हौसम सो फाइनल यार अपना थ्रिल जो है ओवर होता हुआ भाई ने बहुत ही बढ़िया राउंट दिया हम लोगों को बहुत ही बढ़िया टूर कराया इस बराज का और स्पीड जो है अब लो में बढ़िया में बढ़िया और अवा खीरिया यहां तो यारे एक नंबर भाई एकर प्लुक्ल टीर वाला फील आग्या जैसे तहरी डैम है लोगो आप आजए हागिया ओसम आज़ा नजारे है तो अब हम सीधा चल रहे है यह थोड़ा सा रोड जो है बड़को बढ़िया बहुत स्टुडेंट था जो मेरे कॉंटेक्ट में जिन से में कॉंटेक्ट करता हूं उनमें से एक शारूपी है अपने व्लॉक्स के थूरू में आप लोगों को ऐसे नजारे दिखा दूगा ना कि आप लोग को आप मज़ा गया मज़ा गया मज़ा गया ब्यूटी का हां से हमारी कुछ ट्रें निकल रही है और यह कहां से लालकुए से आ रही है और सीधा बाचपुर होते वे काशिपूर निकल जाएगी तो यह बिल्कुल पैरलल रूट है डैम के साथ में और यह वो लोकेशन जिसको हम बाई-बाई कर रहे हैं अब यहां से निकलने का टा अगे हैं और आग लगा दो याल अभी हम साइड हाईवे फे पहूंच चुके हैं और यह रूट सीथ हमें बाचदफू ले के जा रहा है बाचपुर आ चुके हैं और हम लोग पहुच रहे हैं काफे पर शारूक हमें काफे लेग ले यहां कुछ चालि काफी पिएंगे मैस निगल चुके हैं होट चाहे सेंडविच हमने लिया है और बहुत ही यमी था इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो गड़ लेना यार क्योंकि इंस्टाग्राम पर बहुत अच्छी रील्स और पिक्स आने वाली है मेक्शिर फॉलो गरें फाइनली हमने शारुक को बाई बोल चुका हूं और आज का व्लोग पसंद आया होगा आज का एड्वेंचर जो है पसंद आया होगा पसंद आया है तो आप लोगो को को पता है कि जी फ्लोग को सब्सक्राइब करना आज की लोकेशन कैसी लगी ज़रूर कॉमेंट करके बताना थैंक्स पो वाचिंग दिस झाल